इधर पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह का बड़ा बयान सामने आया हुआ है। उन्होंने कहा कि मेरे रहते हुए एक भी बिकाऊ अब कांग्रेस में नहीं रहेगा। जिन्होंने गड़बड़ी की है उन्हें कांग्रेस से आज ही बाहर करेंगे। कांग्रेस को टिकाऊ चाहिए, बिकाऊ नहीं। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, पंचायत चुनाव में क्रॉस वोटिंग हुई है और भोपाल Jila Panchayat Chunav में क्रॉस वोटिंग को लेकर साफ तौर पर दिग्विजय सिंह आप कह रहे हैं कि जिन्होंने गड़बड़ की है हम जल्द से जल्द उन पर कार्रवाई करेंगे, बाहर का रास्ता दिखाएंगे। कांग्रेस को अब टिकाऊ चाहिए, बिकाऊ की जरूरत नहीं है कांग्रेस के अंदर। तो पंचायत चुनाव में आज खूब पंचायत हुई और आप देखिए जिला पंचायत चुनाव को लेकर किस तरह रस्साकशी चलती रही।
जिनका कोई लेना देना नहीं है वोटर से, उन्होंने जाके वोट डाल दिए। ये क्या नियम है? ये क्या कानून है? ये तो सरासर लोकतंत्र का मखौल है। और मेरे रहते हुए इनको मैं कांग्रेस में घुसने नहीं दूंगा। हमको, हमको बिकाऊ नहीं चाहिए, टिकाऊ माल चाहिए।
तो ये 2023 टिकाऊ बिकाऊ दिखाई देगा।
बिल्कुल, केवल टिकाऊ लोगों को टिकट मिलेगा, बिकाऊ पे कोई भरोसा नहीं है।
तो साफ तौर पर कह रहे हैं कि टिकाऊ लोगों को टिकट मिलेगा और उन्हीं की पार्टी में एंट्री है, बिकाऊ को बाहर का रास्ता दिखाएंगे। सूरज शर्मा सीधे हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ रहे हैं, जानने की कोशिश करेंगे। सूरज, अब कांग्रेस में बिकाऊ को बाहर कर देंगे और आज जिस तरह से क्रॉस वोटिंग हुई और जिन लोगों का लेना देना नहीं था वो कह रहे हैं, साफ तौर पर आरोप लगा रहे हैं कि उन्होंने जाकर वोट कर दिया है। आज इस जिला पंचायत चुनाव को लेकर यहां राजनीतिक पंचायत भी देखने को मिली है।
देखिए, बिल्कुल जिस तरीके से जिला पंचायत अध्यक्ष का चुनाव हुआ वाकई चौंकाने वाला है, क्योंकि जिस तरीके से सुबह से कांग्रेस दावा कर रही थी कि आठ सदस्य उनके हैं और दो बीजेपी के हैं, लेकिन जब रिजल्ट आता है तो छह बीजेपी के पास जाते हैं और चार कांग्रेस के पास। शायद यही कारण है कि दिग्विजय सिंह लगातार ये कह रहे हैं कि जो लोग बिकाऊ हैं, खासतौर से जो आठ सदस्य उनके थे लेकिन उनके साथ चार ही रहे, और जो चार सदस्य हैं जिनमें जिनको अध्यक्ष बनाया गया, खासतौर से रामकुंवर गुर्जर की बात करें तो उनके पति कांग्रेस के पदाधिकारी हैं, तो उसके अलावा भी दो ऐसे पदाधिकारी, चाहे मैं मोहन जाट, मयंक, मयंक जाट की बात करें तो वो भी बीजेपी के, के नहीं बल्कि कांग्रेस के पदाधिकारी हैं, और वो आज कहीं ना कहीं क्रॉस वोटिंग की है और एक प्रकार से उसको क्रॉस वोटिंग की जगह टेंडर वोटिंग भी कह सकते हैं, क्योंकि जो तमाम पदाधिकारी गए हैं उन्होंने खुद ने वोट नहीं डाले हैं, बल्कि उनके बिहाफ पर दूसरे पदाधिकारियों ने वोट डाले हैं। कुछ मेडिकल लीगल जो कागज है वो बनाकर दिए गए थे कि जिसके चलते दूसरे पदाधिकारी उनके जगह वोट डाल सकते हैं। तो यही कारण है कि स्पष्ट एक संदेश भी दिया जा रहा है कि यदि जो लोग लंबे समय तक कांग्रेस के साथ रहते हैं, कांग्रेस के नाम पर जीतते हैं और आखिरी समय पर यदि वो पार्टी का साथ छोड़ते हैं, ऐसे बिकाऊ लोगों को आगे आने वाले समय में टिकट नहीं दिया जाए, क्योंकि अब बहुत कम समय बचा है, एक से डेढ़ साल के बीच का समय बचा है जब विधानसभा के चुनाव होना है। ऐसे में कहीं ना कहीं ये संदेश देने की कोशिश की है, क्योंकि पूरे मध्यप्रदेश की बात करें तो कांग्रेस दावा कर रही थी कि बड़ी संख्या में जनपद और जिला पंचायत के जो प्रतिनिधि हैं वो कांग्रेस के जीत कर आए हैं, लेकिन जब परिणाम आए तो वो बीजेपी के साथ होते नजर आए।
जी।
शायद यही कारण है कि संदेश देने की कोशिश यहाँ से की जा रही है कि यदि भविष्य में किसी किन्हीं लोगों को पार्टी टिकट देती है तो बहुत ही ठोक बजाकर विश्वास में लेकर ही उन्हें टिकट दिया जाएगा, ताकि अंतिम समय में वो भारतीय जनता पार्टी के में शामिल ना हो। क्योंकि कांग्रेस भुक्तभोगी है, आपने देखा अठारह महीने की, पंद्रह महीने की सरकार चौबीस विधायकों की कांग्रेस से बीजेपी में जाने में गिर गई थी।
बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसे में कहीं ना कहीं अब कांग्रेस बहुत फूंक फूंक का कदम रखना चाहती है, क्योंकि पहला झटका उस समय लगा, उसके बाद जनपद, आज जिला पंचायत और अभी भी पिक्चर बाकी है, क्योंकि नगरीय निकाय चुनाव में नगर परिषद के अध्यक्ष के चुनाव भी होना है। ऐसे में कहीं ना कहीं अभी भी कांग्रेस इसी डर में है कि क्या वो प्रतिनिधि जो पार्षद बनकर आए हैं वो जब कल परिणाम घोषित होंगे तो क्या कांग्रेस के साथ रहेंगे, या जो तस्वीर आज नजर आई है वही तस्वीर फिर से सामने आएगी। विजय।
शुक्रिया सूरज इस तमाम बातचीत के लिए। तो।